हेलो फ्रेंड्स, आज हम dual band router का कॉन्फ़िगरेशन करने वाले हैं। ये सेकेंडरी router है tenda A C eight A C बारह सौ router का कॉन्फ़िगरेशन बताने वाला हूँ, किस तरह से विथ lan cable connect किया जाता है। ओके, तो ये dual band router है, इसमें आपको dual band two point four और फाइव गीगाहर्ट्ज़ मिल जाएगा। तो चलिए इसे कनेक्ट कर लेते हैं। ओके, तो tenda router को ये बहुत ही लॉन्ग रेंज में मैं लगाने वाला हूँ। ओके, जिसकी केबल रेंज सत्तर अस्सी मीटर तक की होगी। ओके, तो चलिए इसे हम कॉन्फ़िगरेशन करते हैं और आपको स्पीड टेस्ट भी दिखाएंगे। तो चलिए इसे कनेक्ट कर लेते हैं। तो कनेक्ट करने के बाद आपको इसको गूगल क्रोम में ओपन करना है। ओके, तो ये बहुत ही बढ़िया router है। अगर ये router आप परचेस करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहाँ जाके ये router परचेस कर सकते हैं। और एक lan cable भी cat-6 है, उसकी भी लिंक मिल जाएगी, तो वहाँ जाके वो केबल भी आप परचेस कर सकते हैं। तो चलिए ये router को मैं ओपन कर लेता हूँ। tenda router का नॉर्मली जो डिफ़ॉल्ट आईपी रहता है वो है one nine two dot one six eight dot zero dot one से ये पेज ओपन हो जाएगा। तो चलिए इसे ओपन कर लेते हैं। ओके, जैसे हम यहाँ पे ओपन करेंगे तो यहाँ पे कुछ ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाएंगे। ओके, तो यहाँ पे ये ऑप्शन में हमें यहाँ पे डायनामिक आईपी करना है, यानी कि मैं यहाँ पे SecondaryRouterConfiguration करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे डायनामिक आईपी आप सिलेक्ट कर लीजिए और आपको जो भी वाईफाई नेम यहाँ पे रखना है वो आप अपने हिसाब से रख लीजिए और वाईफाई पासवर्ड आपको जो सेट करना है वो भी आप अपने हिसाब से यहाँ पे टाइप कर दीजिए। तो एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड क्रिएट कीजिएगा। ओके, तो आपने पासवर्ड क्रिएट कर लिया है तो वाईफाई नेम और वाईफाई पासवर्ड आप सिलेक्ट कर लिया है तो सिंपली आप नेक्स्ट कर दीजिए। ओके, डायनामिक आईपी सिलेक्ट करने के बाद आपको वाईफाई नेम और वाईफाई पासवर्ड देना है और नेक्स्ट करना है। तो चलिए मैं नेक्स्ट कर देता हूँ। जैसे हम नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पे आ, हमें वाईफाई को कनेक्ट करना है क्योंकि हमने वाईफाई नेम और वाईफाई पासवर्ड यहाँ पे चेंज कर दिया है। तो चलिए हम हमारा जो वाईफाई router है इसे हम कनेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे डिस्कनेक्ट हो चुका है। तो चलिए हम फिर से जाते हैं वाईफाई सेटिंग में और हमें जो भी नेम दिया था, जो भी पासवर्ड दिया था उससे हमें कनेक्ट करना है। तो चलिए हम यहाँ पे हमारा जो नेम है वो आ चुका है और हम यहाँ पे जो भी पासवर्ड दिया था इससे हम यहाँ पे कनेक्ट कर लेंगे। तो आप भी यहाँ पे आपका जो वाईफाई नेम है, वाईफाई पासवर्ड दिया है, इसे आप फिर से कनेक्ट हो जाइए। तो चलिए हम कनेक्ट हो जाते हैं। यहाँ पे आपने जो भी पासवर्ड दिया था वो परफेक्टली यहाँ पे टाइप करें और कनेक्ट हो जाइए। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो router है वो फिर से मोबाइल से कनेक्ट हो चुका है। ओके, तो ये फर्स्ट स्टेप है। यहाँ पे आपको डायनामिक आईपी सिलेक्ट करना है और वाईफाई नेम, वाईफाई पासवर्ड आपको सेट कर देना है। जैसे हम कनेक्ट हो जाएंगे तो यहाँ पे फिर से आपको router को वही आईपी से आपको ओपन करना है और जाना है एडमिनिस्ट्रेशन में। जो लास्ट ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है उसे आपको क्लिक करना है।
ओके, तो एडमिनिस्ट्रेशन में जैसे ही हम जाएंगे तो वहाँ पे आपको router का जो आईपी एड्रेस है वो सेट करना है। तो router का आईपी एड्रेस क्यों चेंज किया जाता है इसके बारे में मैं आपको video के बाद बताऊंगा, उसका जो क्यों सही मेथड है, क्यों चेंज किया जाता है, इसके बारे में आपको मैं video के एंड में बताऊंगा। ओके, तो यहाँ पे आप अपना router का आईपी मैं यहाँ पे चेंज कर रहा हूँ। ओके, और यहाँ पे जो डीएचसीपी सर्वर है इसे मैं डिसेबल करने वाला हूँ। तो ओके, तो डीएचसीपी डिसेबल जो यहाँ पे जो टिप मार्क है वो मैं निकाल देता हूँ। Then मैं सिंपली सेव कर देता हूँ। ओके, तो यहाँ पे हमारा जो router का आईपी एड्रेस है वो भी सेट हो चुका है और डीएचसीपी जो है वो भी यहाँ पे डिसेबल मैंने कर दिया है। तो ये जो प्रोसेस है वो हंड्रेड परसेंट तक जाने के बाद ये कंप्लीट हो जाएगी। सो फ्रेंड्स, पहले मैंने डायनेमिक आईपी सिलेक्ट किया और वाईफाई नेम और वाईफाई पासवर्ड दे दिया, वो फर्स्ट स्टेप था। सेकंड स्टेप में हमें router को कनेक्ट कर लेना है। कनेक्ट कर लेने के बाद हमें एडमिनिस्ट्रेशन में जाना है और यहाँ से हमें router का आईपी एड्रेस चेंज करना है और डीएचसीपी को डिसेबल करना है। ओके, then हमें नेक्स्ट करना है। तो ये दो स्टेप जो आपका कंप्लीट हो चुका है। तो इसके बाद मैं आपको बताने वाला हूँ आपका जो router में आपको कौन सी प्रोसेस करनी है। ओके, तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा router भी रिबूट हो चुका है। ओके, तो हम फिर से इसे कनेक्ट करने की ट्राई करते हैं। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो हम यहाँ पे कनेक्ट करने वाले हैं। ओके, तो आप देख सकते हो यहाँ पे ऑब्टेनिंग आईपी एड्रेस आ रहा है क्योंकि हमारा जो मेन router से सेकेंडरी router तक, तक जो केबल है वो कनेक्ट नहीं है। अगर आप जैसे ही सेकेंडरी router में आप जैसे ही केबल कनेक्ट करेंगे, lan cable होके मेन router से सेकेंडरी router तक जो भी आपने केबल लंबाया है या इंस्टॉल किया है, इसे जैसे ही हम लैन पोर्ट में कनेक्ट करेंगे तो यहाँ पे जो ऑब्टेनिंग आईपी एड्रेस आ रहा है वो यहाँ से निकल जाएगा। तो मेन router से SecondaryRouter का आप जहाँ पे लगा रहे वहाँ तक एक लंबा केबल आप खींच दीजिए। ओके, और केबल को कनेक्ट कर लीजिए लैन पोर्ट में। SecondaryRouter जो हम tenda router का जो कॉन्फ़िगरेशन कर रहे हैं उसके लैन पोर्ट में हमें कनेक्ट करना है। तो चलिए हम कनेक्ट कर लेते हैं और आपको मैं दिखाता हूँ। यहाँ से ऑब्टेनिंग आईपी एड्रेस निकल जाएगा और router में जो स्टेटस आएगा वो कनेक्ट टिक आएगा। ओके, तो चलिए हम केबल कनेक्ट कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं जैसे हमने केबल कनेक्ट किया यहाँ पे कनेक्टेड का ऑप्शन हमें देखने को मिल रहा है। ओके, तो यहाँ पे हमारा जो अभी इंटरनेट की कनेक्टिविटी है यहाँ पे हमें मिल चुकी है। हम फिर से router को ओपन कर लेते हैं, वही जो हमने आईपी सेट किया था उससे हम पेज को ओपन कर लिया है। ओके, तो आपको यहाँ पे स्टेटस में कुछ नहीं देखने को मिलेगा।
सो फ्रेंड्स, हमें इंटरनेट की कनेक्टिविटी मिल चुकी है और यहाँ पे मैं अभी बताने वाला हूँ जो हमने आईपी सेट किया था, ओके, तो वो आईपी किस तरह से सेट करते हैं इसके बारे में बताने वाला हूँ। अगर आपका मेन router का आईपी एड्रेस 192.168.0.1 है, ओके, तो हमें Secondary Router का जो आईपी एड्रेस है वो है 192.168.0.2 रखना पड़ता है। ओके, अगर आप दोनों router को एक्सेस करना चाहते हैं तो आपको ये आईपी एड्रेस की सीरीज़ बनानी रहेगी। अगर आप तीसरा router इंस्टॉल करते हैं तो उसका जो आईपी रहेगा 192.168.0.3 रहेगा। ओके, तो ये सभी router को आप मैन्युअली आप ओपन कर सकते हैं और उसके पासवर्ड जो है वो चेंज कर सकते हैं। इसके लिए router का आईपी एड्रेस के साथ साथ आपको डीएचसीपी भी डिसेबल करना पड़ता है। ओके, तो इसीलिए मैंने router का आईपी एड्रेस रखा और उसे डीएचसीपी डिसेबल किया। ओके, तो ये प्रोसेस है आईपी एड्रेस चेंज करने की। सो फ्रेंड्स, तो चलिए हम router को फिर से कनेक्ट कर लेते हैं। ओके, कनेक्ट करने के बाद आपको router की जो स्पीड टेस्ट है वो दिखाते हैं। स्पीड टेस्ट के लिए जो एप्लीकेशन मैं यूज़ करता हूँ वो ओकला है। ओके, ओकला स्पीड टेस्ट है जो प्ले स्टोर से आपको मिल जाएगी। आप किसी भी इंटरनेट और डेटा की स्पीड टेस्ट आप देख सकते हैं। ओके, तो चलिए हम स्पीड टेस्ट ओपन कर लेते हैं और हम हमारा जो प्लान है वो थर्टी एम बी पी एस का है। ओके, तो डाउनलोड स्पीड आप देख सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे जो Secondary Router है उसका जो लेंथ होगा वो सत्तर अस्सी मीटर तक का लेंथ होगा। ओके, तो इसे हम Secondary Router पे भी हमें सेम स्पीड यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो अगर फ्रेंड्स इसी तरह से आप कॉन्फ़िगरेशन करते हैं तो आपको परफेक्ट स्पीड आप Secondary Router पे भी आपको मिल जाएगी। सो फ्रेंड्स, अगर आप ये router परचेस करना चाहते हैं, Dual Band Router है, ए सी बारह सौ, okay, A C eight tenda router है। अगर आप ये router परचेस करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहाँ जाके ये router परचेस कर सकते हैं। और विथ Lan Cable, आप अगर Lan Cable परचेस करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहाँ जाके Lan Cable भी परचेस कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो जरूर से इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल में नए हो तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।